कोई imagine कर सकता है कि यह ऐसी location इतने short distance में यहां पर मैं चाहूंगा अकेला ना आए कोई और रात के टाइम पर ना आए यह झा सकता है वाट्स आप लवली पीपल दिस इस विबेक है फ्रम युके ब्लॉग्स कैसे आप सब लोग आप सारी लोग अच्छे होंगे आज का एक फिर से शॉट राइड है और मैं बता दूँ आपको कि आज कोई मंडे या संडे संडे को है नहीं एक शॉट राइड वो भी अचानक ऐसा कोई प्लाइड नहीं ता अचानक प्लाइड बन गया कि प्रब्ली विल कवर दिस लोकेशन आज वेल सो लेट्स गो फटाफट आपको दिखाते हैं आपको अपने इससे पहले अगर मेरा प्रिव्यू देखा हो और इसका ट्रेलर देखा हो तो आपको पता चल गया होगा कि यह कहां से मां आपको लेके कहां जा रहा हूं और अजाए नाट अपको लोकेशन बत तिल अवरी बीटिवल लोकेशन विच इससेल्फ इन अपर एकली खाली पांच बच के पचास मिनट और वाओ क्या ब्रीज यार तंडी तंडी हवा चल रही है राइडर्स जैकेट के अंदर कोई गर्मी नहीं लग रही है super man so guys good morning welcome back this is Vivek here again from UKBlocks और अभी टाइम हो गया 6.47 और मैं और सुनिल भाई पहुंच गए हैं अभी मीटप लोकेशन पर यहां से निकलेंगे फड़ा फट अपनी में लोकेशन के लिए तोड़े प्राइम हो सकता है कि बहुत जल्दी मिले तो हम कोशिश करेंगे कि आप आपको लोकेशन में पोचा है फटा फट और लेट्स गो कुछ शॉट्स लेते हैं बाइक के और उसके बाद लिकलते हैं यह हैं सुनिल भाई आज मैं पहले आया हूं और लेट्स गो मिलते ह है फटा बट बाइक पे हरा दो गाईट में मुझे लग रहा है कि यह जीपीए समें लेकर जा रहा है एक केम्पी आइवे तरूप फोड़ा सा लंबा पर ठीक है कि ये थोड़ा सा इसमें कट्डे हर बंस है नहीं और शाय जो सोना को रास्ता है उसमें थोड़ा सा थोड़ा सानी काफी ज्यादा तूटा हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है पूरा सफर दयकरने के बाद हम पहुच गए है पूरा सफर दयकरने के बाद हम पहुच गए है अपनी लोकेशन पे और आप देख सकते हैं पीछे यह एक आसा अच्छलि सका नाम व्यूपाइंट है जहांसे आप पूर सिटी को एक ही तरफ से देख सकते हैं और तो यह कह सकते हैं कि हम बढ़ा हैं और यह नीचे हैं आपको ऐसा लग रहा होगा कि हम ज्यादा ऊपर चड़ाए में आ गए हम चड़ाए पर नहीं हाई हैं यह पहाडी नहीं है अच्छली यह व्यूपाइंट ऐसा है कि यह सड़क के लेवल पर बनावा है लेकि जो घर नीचे बने वे जो आप दिख रहा है मेरे पीछे यह जो है यह जो है यह जो जो मेरे विए लिये है वह अभी आप देखिये पटावट उसके बाद पिर बात करत झाल झाल सकता है झाल झाल दुभाइज आम शौर आपको जो शौट्स है और जो फीट डॉल शौट्स एक्षा लेगे होंगे और इससे एरिया के बारे में अगर आपको खोड़ा और बताऊं तो ये एरिया जो है जो है चौरासी अट्टा परोड में पढ़ता है ये केम पी से भी आ सकते हैं और अगर पर भाई, बहुत मेल राखरे राकस्पूरी, जफ नहीं मेला हमाला वेखना हे, फोसे कि welove, बहुत मेली जा ही थो फ़ेखने हैं यह भराद श्लेघक ट्रे स्केए अगर पड़स भी श्यूदार राओरी हैं जो पड़ेगा अगर अगर आप तरह को लिए तो पर्ति पड़ता है इसको यह मशूर है अपने संसेट और विव पॉंट के लिए और एक्चुली हमने यहां पर सन राइज देखना था तो अभी काफी जादा लेट हो गए क्योंकि हमके के थ्रू आया तो उसने काफी जादा टाइम कर लिया हमारा जो टागेट था वो दस वजे तक खर वापर जाने तक था लेकिन अभी टाइम हो गया आप निकलेंगे पां बाकि मिलते हैं आपको सडक और हाइवे पे दुबारा साधा टाम यहां से लगता नहीं है हार्टली 47 एक गंटा एक गंटा मैक्समा में लगएगा हमको घर पहुंचने में या फिर सेकिंड लोकेशन में आपको दिखा दें अगर कोई सेकिंड लोकेशन होती है तो आम शू अधरवाइस सेथा केले निकलेंगेंगे geen a कि हम कारो इस वा एंड टारी कि अ कुछ द सा टेमें। कि मगाना का लिए लिए दीक्ना माद नहीं द्लोचिन बाता पाए टो के सा बाता है अ एंड टने प्रेस्टोल तो आ पाया तो एव देफी Damna शर्क बातन है थो बिए तो रहे में। तो गाइस हम चल पड़े हैं यहां से अब बिल्कुल जैसे पहाडी एरिया में होता है बिल्कुल सडके वैसे ही है क्योंकि अब हमें पहुंचना है नीचे की तरफ अब यहां से इसी ही मिलने वाली है तो मिलते हैं फटाफट अपनी नेक्स लोकेशन में आपके साथ आपको पहार दिख रहे होंगा है अपर तक पूरी वैली काइंड ऑफ तिंग और उपर तक सड़क बना हुआ है यह एरिया जनरली लोग ट्रैकिंग के लिए यूज करते हैं और पॉस कैम्पिंग भी करते हैं लेके चलते हैं फटा फट उसके बाद घर भी जाना है और धूप ज्यादा हो चुकिया है इन फाक अब घुकिया है यह यह है झाला दो अपली ऑब अबूएब लोग जब रीडिया में फिर लोग गाउट कर्वेश्या करें और भीडेश्वाब, दो अबूड़ का अब्ली लोग किया मंगे लोग कर्वें करें और भीड़ का बशर के वाला हुआ लोगो सक्ष पार बोगी पड़े हैं वापस अपने घर की और जो हमने लोकेशन की बाद करी थी आपसे दूसरी वह उस लोकेशन में ज्यादा कुछ खास नहीं था एक चोटी सी एक चोटा सा कैफे है लेकिन हां मिलना हाना साकार हो गया क्योंकि वी मेड एक्स भी एच पी एंड टीम जो की एक बीम ड है रिख तो इसमेट अब यह पीजिए अग्यां प्लीज एग जा रिख पर फॉस टेज के लेकिन अभी वी मिट दें तो गाइज अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीस लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और इंस्टा पे और फेस्बुक पे प्लीज फा रहे हैं कहा हमारी upcoming rides हो रही है वह updates आपके पास पहुस्ती रहेंगी और comment करके जरूर बताईएगा कि आपको वीडियो का कौन सा पार अच्छा लगा और आगे कौन सी next video मैं करूं आपके साफ से मुझे बताईएगा जरूर क्योंकि बहुत जरूरी है अभी we are planning for a ride for sure एक नई long ride plan हो रही है but as soon as we'll get the information आपके पास information आजाएगी guys so guys this channel को support कीजेगा so this is Vivek from UK blocks signing off जाहे हैं